हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Upchar Nuskhe में। हम Upchar Nuskhe में डेली लेटेस्ट वीडियो अपडेट करते हैं। अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल Upchar Nuskhe को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को भी जरूर क्लिक करें, जिससे आपको हमारे द्वारा अपलोड की हुई सारी वीडियो सबसे पहले देखने को मिलेंगी। बुधवार को जन्मे लोगों के लिए कैसा रहेगा साल 2018? शिक्षा, करियर, प्यार, जॉब और मनी। हर दिन का अपना अपना अलग महत्व होता है। उसी प्रकार हर व्यक्ति के जन्मवार का भी उसके जीवन में एक अलग प्रभाव पड़ता है। सभी ये जानना चाहते हैं कि आने वाला नया साल उनके लिए कैसा रहेगा, जैसे शिक्षा के मामले में, करियर के मामले में या परिवार और प्यार के मामले में आदि। आज हम आपको बताएंगे कि बुधवार के दिन जन्मे जातकों के लिए वर्ष 2018 कैसा रहेगा। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं बुधवार को जन्मे लोगों के लक्की नंबर, लक्की कलर और लक्की डे के बारे में। इनका लक्की नंबर है तीन और छह, लक्की कलर हरा, लक्की डे बुधवार और शुक्रवार। अब बात करेंगे बुधवार को जन्मे लोगों के स्वभाव के बारे में। जिन जातकों का जन्म बुधवार को होता है वे जातक धर्म कर्म में बहुत ज्यादा आस्था रखने वाले होते हैं। भगवान गणपति जी की कृपा से ये मीठी जवान वाले और बहुत बुद्धिमान होते हैं। इनके इसी व्यवहार के कारण दुनिया इनकी दीवानी होती है। इस दिन जन्मे लोग वाणी और व्यवहार से लोगों को बहुत पसंद आते हैं और साथ ही ये अपने परिवार रिश्तेदारों को बहुत प्यार करते हैं। बुधवार भगवान गणेश जी का दिन होता है। इस दिन जन्मे लोग काफी आकर्षित व अच्छे नैन नक्श वाले होते हैं। ये बेहद स्मार्ट होते हैं। साथ ही इस दिन जन्मे जातक बहुत बोलने वाले भी होते हैं और दोस्तों से बहुत प्यार करते हैं। बुधवार को जन्मी महिलाओं का व्यवहार थोड़ा जल्दी रूठने वाला होता है। वह ये स्पष्ट बोलने वाली तथा व्यवसायिक कुशलता से पूर्ण होती हैं, अर्थात हर क्षेत्र में आगे होती हैं। बुधवार को जन्मे लोग किसी भी परिस्थिति के अनुसार अपने आप को ढाल लेते हैं और इनके इसी गुण की वजह से लोग इन्हें ज्यादा पसंद करते हैं। अब बात करेंगे 2018 में बुधवार को जन्मे जातकों की शिक्षा व करियर के बारे में। भविष्य फल 2018 के अनुसार इस वर्ष बुधवार को जन्मे जातकों का करियर एक नई ऊंचाई को छुएगा। ऐसे समय का लाभ उठाएं और इस सुनहरे मौके को अपने हाथ से ना जाने दें। आपकी सैलरी में भी वृद्धि होगी, साथ ही आपकी जॉब में आपकी पदोन्नति होने के भी योग बन रहे हैं। ऑफिस में सभी सीनियर आपके काम से प्रसन्न होंगे और आपके काम में आपकी मदद भी करेंगे। शिक्षा में बेहतर परिणाम के लिए आपको मेहनत की जरूरत होगी। अगर आप पूरी मेहनत और एकाग्रता से पढ़ाई करते हैं तो आपको सफलता जरूर मिलेगी। विदेश में पढ़ाई करने का सपना भी पूरा हो सकता है। वहीं अगर आप लंबे समय से प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं तो आपको सक्सेस मिल सकती है। कुल मिलाकर ये वर्ष विद्यार्थियों के लिए अनुकूल रहने वाला है। दोस्तों, अब बात करते हैं 2018 में बुधवार को जन्मे जातकों के प्रेम और विवाह के बारे में। भविष्य फल 2018 के अनुसार अगर आप कुंवारे हैं तो इस वर्ष आपको अपना प्रेमी या जीवन साथी के मिलने के योग बन रहे हैं। अगर आप शादीशुदा हैं तो इस वर्ष आप दोनों के आपस में थोड़ा बहुत अनबन हो सकती है, इसलिए एक दूसरे पर बेवजह शक और गुस्सा करने से बचें। इस वर्ष आपको कोई ना कोई पसंद आ सकता है। ये वर्ष प्यार के मामले में आपके लिए बहुत अच्छा रहने वाला है।
जी हाँ, इस वर्ष आपके प्रेम संबंध सफल होने के भी योग बन रहे हैं, अर्थात आप जिससे प्यार करते हैं उससे आपका विवाह भी हो सकता है। अब बात करेंगे 2018 में बुधवार को जन्मे जातकों की जॉब और बिजनेस के बारे में। अगर आप बिजनेस करते हैं तो भविष्यफल 2018 के अनुसार इस वर्ष आपको अपने बिजनेस में बहुत मुनाफा होने के योग बन रहे हैं। आपको जल्दी ही कोई सुखद समाचार मिल सकता है। और अगर आप जॉब करते हैं तो हो सकता है इस वर्ष अपनी पहली जॉब छोड़कर आप नई नौकरी की भी तलाश कर सकते हैं, जिसमें आप सफल होंगे, या फिर आपकी जॉब में आपकी पदोन्नति भी हो सकती है और साथ ही आपकी आय में भी वृद्धि हो सकती है। बात करते हैं 2018 में बुधवार को जन्मे लोगों की आर्थिक स्थिति के बारे में। बुधवार को जन्मे जातकों के लिए ये वर्ष आर्थिक स्थिति के मामले में बहुत अच्छा रहने वाला है। इस वर्ष आपको पैसों की कमी नहीं होगी, पर एक बात का ध्यान रखें कि फालतू खर्चों से बचें। इस वर्ष आपके आय में भी वृद्धि होगी और आपको अपनी जॉब या बिजनेस में भी लाभ होने के योग बन रहे हैं। आर्थिक मामलों में आप कुछ सकारात्मक बदलाव करेंगे। इस दौरान आप अपनी आर्थिक स्थिति को बेहतर बनाने के लिए कड़ी मेहनत भी करेंगे और सफल भी होंगे। नए कारोबार में निवेश की योजना भी आप बना सकते हैं और ये निवेश आपके लिए सुखद रहेगा। दोस्तों, अब बात करेंगे 2018 में बुधवार को जन्मे जातकों के पारिवारिक जीवन के बारे में। भविष्यफल 2018 के अनुसार ये वर्ष पारिवारिक जीवन के मामले में मिला जुला रहने वाला है। वर्ष की शुरुआत में आप उत्साह और जोश से भरे रहेंगे और साथ ही सकारात्मक ऊर्जा से भी लबरेज रहेंगे। जैसा कि आप चाहते हैं वैसा ना होने पर इस बीच आप थोड़ा बहुत चिड़चिड़े भी हो सकते हैं, जिससे आपके आपसी संबंधों में थोड़ा बहुत खटास आने की संभावना है। इसलिए अपने क्रोध पर काबू रखें। अगर आपने अपना गुस्सा काबू कर लिया तो आपके रिश्तों में भरपूर प्यार होगा। अगर आप अपने गृहस्थ जीवन का आनंद लेना चाहते हैं तो फालतू की कहासुनी से बचें और परिवार के साथ मिलजुल कर रहें। इस वर्ष परिवार के साथ विदेश यात्रा का भी योग बन रहा है। अब बात करेंगे 2018 में बुधवार को जन्मे जातकों के स्वास्थ्य के बारे में। भविष्यफल 2018 के अनुसार सेहत में लापरवाही बिल्कुल भी ना करें। वैसे तो आपकी सेहत अच्छी रहेगी, पर आपकी लापरवाही के कारण आपको परेशानी हो सकती है। इसलिए अपने खान पान पर ध्यान दें और प्रतिदिन योग व व्यायाम करें, जिससे कि आप स्वस्थ रहेंगे। बदलते मौसम का असर आपकी सेहत पर पड़ सकता है, इसलिए मौसम के बदलने के समय पर सेहत पर विशेष ध्यान दें। लगभग लगभग इस वर्ष आपका स्वास्थ्य अच्छा ही रहेगा। दोस्तों, अगर आपको हमारे द्वारा दी गई सभी जानकारियाँ पसंद आई हो तो हमारे चैनल Upchar Nuskhe को आज ही सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट जरूर करें।